हम सब लोग आये हैं आलोक कुमार सुमन जी के लिए आप सब का समर्थन मांगने सभी निताओं ने यहाँ इस सम्मद्ध में विश्टित चर्चा कर दी है जब आलोक कुमार सुमन जी को आप चूनियेगा सांसत के रूप में केंदर में फिर से मोदी जी के नेत्रतु में इंडिये की सरकार बनेगी और जो काम पिछले पांच वर्सों में केंदर की सरकार ने मोदी जी के नेत्रतु में किया है उससे देश की इज्जत और प्रतिस्था बढ़ी है मान और सान बढ़ा है और जो कुछ भी कारवाई आतंक वाद के खिलाप हुआ है उसके चलते सभीत देश वास्यों का मनोबल मुचा बिहार को पिछड़ेपन से छुटकारा मिले इसलिए जरूरी है कि अगले पांच वर्सों के लिए पुना केंदर में मोदी जी की सरकार बने और इसी के लिए आप साब लोगों को आग्रह करने आया है कि भाई सुमन जी को जीताई तीर चाप के बगल का बटन दवाकार इनको विज़ेई बनाईए और हम लोग तो किंद्र सरकार काम कर रही है और बिहार में हम लोग 13 साल से काम कर रहे हैं सब की सेवा कर रहे हैं सभी इलाके का विकास कर रहे हैं जब मौका मिला तो हम लोगों ने क्या कहा कानून का राज कायम करेंगे नयाय के साथ विकास के मार्क पर चलेगे नयाय के साथ विकास का मतलब है हर इलाके का विकास और समाज के सब तबके का उत्थान तो हम लोगों ने जो कानून का राज कायम किया याद करिए पंदरा साव तक एक परिवार का राज था पती अंदर गए फिर पत्री बैठी गर्दी पर और बिहार की क्या इस्थिती थी साम होते होते कोई घर के बाहर निकलने का हिम्मत नहीं करता थी क्या बुरा हाल थी और जब हम लोगों को काम करने का मौका मिला तो हम लोगों ने कहा कानूं का राज कायम करेंगे जंगल राज का खात्मा किया कानूं का राज कायम हुआ कि कैसी चबी बना दी थी पती पत्नी राज ने पुरे देश में कि अगर बिहार का आदमी कोई बाहर जाता था तो संकोच करता था ये बताने में कि हम बिहार के रहने वाले थे संकोच था मन में बिहार के लोगों का लोग मजाक उड़ाते थे और जब आप लोगों ने हम लोगों को मौका दिया बिहार में इतना काम हुआ कि अब बिहार का आप भी बिहार के बाहर जाता है तो सान के साथ कहता है कि हम बिहार के रहने वाले हैं हम बिहारी हैं ये परिवर्तन आया है यहां से लेकर बाहर तक देख लिजिए बिहार की छबी के बारे में और हर इलाके का कोई आके को फ्रिक्षा हम छोगों नहीं किये, हर आके के विकास के लिए काम किया और कही भी अगर कोई संकट आता है, आपदा आती है तो उसे छुटकारा दिलाने का और लोगों को रहत महुचाने का भी काम करते हैं गोपालगंट के लोगों को अच्छी तरह मालूँ है तो हम लोग हर काम को करते हैं लोगों ने इसका लाव उठा लिया पूरे देश में दस करोर से ज्यादा परिवार के लोगों को इसका लाव मिलने वाला और अब किसानों के लिए जो केंद्र सरकार ने किसान सम्मान निध कि जाएगी और किसानों के लिए ये बहुत उपयोगी चीज है किसान खेती करते हैं उनको पैसा खर्च करना पड़ता है अगर सरकार से मदद मिल जाएगी तो जो खेती में उनका पैसा खर्च होता है उसमें कमी आ जाएगी और सभविक है उनकी आमदनी में बृती हो तो इस प्रकार की अनेक योजना है जो केंदर सरकार के द्वारा चलाई जा रही है उससे देश आगे बढ़ रहा है लोगों को इसका फायदा मिल रहा है और बिहार के लिए जो केंदर सरकार ने मदद की है बिहार को पिछड़ेपन से छुटकारा दिलाने में अकेले सड़ राजमार के एपनाया और के चिन्द्र सरकार सिर्प सड़क और फूल के छेतर में विभार में 50,000 को रुपे की योजनाओं को मंजूरी दी है और उस पर काम प्रारम होगे नेशन भारत के न्यूज रूम से मैं का तेनी मिश्रा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों की जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल नेशन भारत को